दोस्तों, जब आप एक ही जगह पर पैर मोड़कर घंटों बैठे रहते हैं तो ऐसे में आपके पैर में नमनेस या सुनपन आ गया, या एक ही करवट पर लंबे समय तक सोए रहे, हाथ दब गया या फिर पैर दब गए, इससे भी हाथों पैरों में सुन्नपन आ गई और इसको कुछ देर हिलाने डुलाने पर यह ठीक हो जाती है। ऐसे में क्या होता है, हमारे हाथ या पैरों में ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से नहीं हो पाता। कई लोग आराम से बैठे रहते हैं या फिर आराम से लेटे रहते हैं दो घंटे तीन घंटे तक, लेकिन उनके हाथ पैर नहीं सोते। लेकिन अगर आपके हाथ पैर सो रहे हैं, झिंझिनी की समस्या हमेशा होते रहती है, तो आप तो ये समझिए कि पैरों में, हाथों में खून की सप्लाई अच्छे से नहीं हो रही है। ऐसा तब होता है जब आपका खून गाढ़ा हो चुका होता है, नसें संकरी हो चुकी होती है, सिकुड़ गई होती है, जिसके कारण खून की सप्लाई अच्छे से नहीं हो पाती। तो दोस्तों, अगर आपको ये समस्या कभी कभार हो रही है और आप चाहते हैं कि ये समस्या कभी भी ना हो, तो ऐसे में आप आज से ही लहसुन खाना शुरू कर दीजिए। अगर आप इसे खाते हैं तो यह एक नेचुरल ब्लड थिनर है। इसके अलावा यह धमनियों को संकरा होने से बचाती है, यह धमनियों को चौड़ा कर देती है, फ्लेक्सिबल बनाती है। लहसुन खाने से आपको समस्या कभी भी नहीं होगी, लेकिन इसका इस्तेमाल आपको रेगुलर करना होगा। अब आपके मन में यह सवाल आएगा कि हम तो लहसुन खाते हैं, सब्जी में डालकर खाते हैं, है ना, हम पकाकर खाते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि लहसुन को अगर पकाकर खाया जाए तो उसके पूरे फायदे हमें नहीं मिल पाते हैं। लहसुन खाने का मैं बहुत बढ़िया सा तरीका बता रहा हूँ, बहुत ही स्वादिष्ट है, इस तरह से खाइएगा। लहसुन के साथ एक और औषधि लीजिएगा, इससे इसकी ताकत कई गुना बढ़ जाएगी। आपको लेना है अदरक, दो कच्ची कली लहसुन लेनी है और एक इंच के बराबर अदरक लेना है। इसे कूट लेना है और एक गिलास पानी में घोलकर आपको पी जाना है। ऐसा सुबह खाली पेट करना है और रोजाना करना है। लहसुन और अदरक दोनों ही ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाने का काम करते हैं, नेचुरल ब्लड थिनर होते हैं, ब्लॉकेज को हटाने का काम करते हैं, कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करते हैं। इसे लेते रहने से आपको सुन्नपन की समस्या कभी भी नहीं होगी। इसका इस्तेमाल आप रेगुलर कर सकते हैं, जब तक चाहें तब तक कर सकते हैं। कम से कम इसका इस्तेमाल 30 दिनों तक जरूर कीजिएगा। 30 दिनों के बाद आप चाहें तो हफ्ते में दो से तीन दिन ले सकते हैं। ऐसा करने से गाढ़ा खून पतला होने लगेगा, शरीर में ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होगी, हाथ और पैरों में सुन्नपन की समस्या भी दूर हो जाएगी। इसके अलावा जिन लोगों की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होती है, हाथ पैर हिलाने से भी ये समस्या ठीक नहीं होती, तो ऐसा इसलिए होता है कि इनका खून इतना गाढ़ा हो चुका है कि वह नसों में जम चुकी होती है और हाथों पैरों को हिलाने के बाद भी ठीक नहीं होती। उन्हें किसी चीज का एहसास नहीं होता। हम किसी चीज को उठा रहे हैं तो उंगलियों में ग्रिप नहीं बन पाता है, मतलब कि यहाँ की खून की सप्लाई बिल्कुल भी नहीं हो रही है। तो ऐसे में आपको क्या करना है, रेमेडी जो आपको बता रहा हूँ वो तो रेमेडी इस्तेमाल करना ही है और साथ साथ में आपको फिजिकल एक्टिविटी रखना है। आप रेमेडी तमाम तरह के ले लो, लेकिन फिजिकल एक्टिविटी नहीं रखोगे तो रेमेडी और दुनिया की कोई भी दवाई काम नहीं करेगी। तो सबसे पहले जो रेमेडी मैं आपको बता रहा हूं उसमें करना है दालचीनी का सेवन। दालचीनी शरीर में ब्लड सर्कुलेशन को ठीक करता है, गाढ़ा खून को पतला कर देगा यह बुरे कोलेस्ट्रॉल को शरीर से बाहर कर देगा। दरअसल धमनियों में जब कोलेस्ट्रॉल जमा हो जाता है, नसों में ब्लॉकेज आ चुकी होती है तो ये समस्या बहुत ज़्यादा होने लग जाती है। तो आप रोज़ाना दालचीनी की चाय पीना शुरू कर दीजिए। एक कप गर्म पानी में दो से तीन चुटकी दालचीनी का पाउडर डालिए, मिक्स कर लीजिए और उसे सिप सिप करके पी लीजिए। ऐसा आप दिन में दो बार लीजिए। आपको लगातार एक महीने तक रोज़ाना करना है। इसके अलावा जैसे मैंने आपको बताया कि फ़िज़िकल एक्टिविटी ज़रूर रखनी है। आप ज़्यादा कुछ नहीं, आधे घंटे तक वॉक कर लीजिए। रनिंग करने की भी आवश्यकता नहीं है। आप वॉक कर लीजिए, साइकिलिंग कर लीजिए, अगर स्विमिंग कर सकते हैं वो कर लीजिए, नहीं तो आप योगा कर लीजिए, सूर्य नमस्कार कर लीजिए, कोई ऐसा एक्सरसाइज कीजिए जिसमें आपकी पूरी बॉडी स्ट्रेच हो रही हो। अब इसके अलावा मैं आपको डाइट के बारे में बताता हूँ, न्यूट्रिशन के बारे में बताता हूँ जिसकी कमी से समस्या होती है। आपको मैं तीन चीज़ों के बारे में बता रहा हूँ, इसकी कमी से नसें बहुत कमज़ोर पड़ने लग जाती है, नमनेस इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि चाहे आप कोई भी उपाय कर लो वो ठीक नहीं हो पाएगी। हमारे घर के महिलाओं में खास करके ये दिक्कत होती है क्योंकि वे लोग सारा दिन काम करते हैं, अपने शरीर पर ध्यान नहीं दे पाते हैं, खान पान पर ध्यान नहीं दे पाते हैं। और बहुत से ऐसे पुरुष भी हैं जो लापरवाही बरतते हैं, खान पान पर ध्यान नहीं देते हैं, मॉर्निंग ब्रेकफास्ट छोड़ दिए या फिर लंच नहीं किए, डिनर नहीं किए, स्मोकिंग ड्रिंक करते रहते हैं, तो उनको भी आदत सुधारनी होगी। आपको मैं तीन चीजें बता रहा हूं। सबसे पहला है कैल्शियम, दूसरा है आयरन और तीसरा है विटामिन बी ट्वेल्व। अगर शरीर के अंदर इन तीनों चीजों की कमी है या फिर इनमें से किसी एक चीज की भी कमी है तो हाथ पैर सुन्न पड़ने लगेंगे और हाथ पैर हिलाने पर भी ठीक नहीं होगी। ऐसे में आपको डेली कैल्शियम वाली डाइट लेनी है। अगर आपकी उम्र 40 साल है या फिर इससे ज्यादा है तो आपको रोजाना कैल्शियम का सप्लीमेंट जरूर लेना चाहिए। आप किसी अच्छे डॉक्टर से बात कीजिए, उनसे कैल्शियम सप्लीमेंट लिखवाइए और रोजाना इसका सेवन कीजिए। और आपकी उम्र 40 से कम है तो आप कैल्शियम वाला डाइट लीजिए, या फिर अगर आप कैल्शियम सप्लीमेंट नहीं लेना चाहते हो तो रोजाना ये देखिए, यह चूना, इसे खाने वाला चूना कहते हैं, ये कैल्शियम कार्बोनेट है, ये शुद्ध कैल्शियम है। इसका सेवन करके भी आप कैल्शियम की कमी को पूरा कर सकते हैं। रोजाना एक ग्राम की मात्रा में लगातार सिर्फ पंद्रह दिनों तक इसे लेना है और पंद्रह दिनों के बाद आपको वीक में सिर्फ दो दिन लेना है। एक ग्राम की मात्रा में लगभग एक चने की दाल के बराबर या फिर गेहूं के दाने के बराबर आपको खाने वाला चूना लेना है। यह आपको आसपास के किसी भी पान की दुकान में आसानी से मिल जाएगा। चूने को क्या करना है, पानी में घोल लेना है या फिर इसे गन्ने के जूस में घोल लीजिए, दाल में घोल लीजिए, दही में घोल लीजिए, लस्सी छाछ वगैरह में घोल लीजिए और इसका सेवन कीजिए। रोजाना सेवन कीजिएगा इसका पंद्रह दिनों तक। पंद्रह दिनों के बाद आपको सिर्फ वीक में दो दिन लेना है, ठीक है। अगर शरीर में कैल्शियम ज्यादा भी हो जाए तो तकलीफ हो जाती है, तो इसलिए आपको सिर्फ पंद्रह दिन ही लेना है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। इसके अलावा एक अनाज है जिसे हम रागी कहते हैं, कई जगहों पे इसे मड़ुआ के नाम से जानते हैं, इसके बारे में आप शायद जानते भी होंगे। इसके आटे की आप रोटी बनाकर खाइए। घर पे कोई बुजुर्ग हैं, बच्चे हैं, उसे जरूर रागी का सेवन करवाइए। बच्चों को अगर रागी का सेवन बचपन से कराया जाए तो उनकी हड्डियां कभी भी कमजोर नहीं होंगी। रेगुलर डाइट में शामिल किया जाए तो हड्डियों में कभी भी कोई दिक्कत नहीं होगी, गठिया अर्थराइटिस कभी भी नहीं होनी, कैल्शियम की कमी शरीर में कभी भी नहीं होगी। रागी के आटे की रोटी बनती है, इसका चीला बनता है, डोसा, इडली, बहुत सारी चीजें बनती है, बहुत सारी डिशेस बनती है।
तो रागी का सेवन करना शुरू कर दीजिए। इसके अलावा आयरन की कमी के लिए क्या करना है? दोस्तों, शरीर में अगर आयरन की कमी हो जाए तो शरीर में कमजोरी, थकान महसूस होगी। इससे नसें कमजोर होने लगती है। शरीर में खून की कमी की वजह से ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से नहीं हो पाएगा। आपको हमेशा चक्कर आएगा, नींद नींद सा महसूस होगा, है ना? तो इसके लिए क्या करना है आपको? वीक में दो से तीन दिन पालक का जूस पीना है। अगर आपको किडनी स्टोन की समस्या नहीं है, यूरिक एसिड की समस्या नहीं है तो आप पालक का जूस जरूर पीजिए। वीक में दो से तीन दिन पीजिए, रोजाना पीने की आवश्यकता नहीं है। पालक जूस हमारे शरीर के अंदर आयरन की कमी को पूरा करता है। आयरन की कमी जिंदगी में कभी भी इससे नहीं होगी। आप वीक में दो से तीन दिन रोजाना पालक जूस पीना शुरू कर देंगे ना तो कोई तकलीफ नहीं होने वाली। पालक पोषक तत्वों का खजाना होता है और पालक आयरन का रिच सोर्स है। इसके अलावा आप शरीर में आयरन की कमी को पूरा करने के लिए भीगे हुए किशमिश खाना शुरू कर दीजिए। एक मुट्ठी किशमिश को रात भर भिगो दीजिए, सुबह इसे खा लीजिए और बचे हुए पानी को भी पी लीजिए। किशमिश के अलावा आप अनार खा सकते हैं, बीटरूट का जूस पी सकते हैं, गाजर का जूस पी सकते हैं, पपीता खा सकते हैं। अब मैं तीसरी चीज के बारे में बताता हूँ, वो है विटामिन बी ट्वेल्व। खासकर वेजिटेरियन लोगों में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी देखी जाती है और हमारे भारत देश में बहुत से लोगों के शरीर में बी ट्वेल्व की कमी है। तो इसके लिए क्या कर सकते हैं आप? अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप रोजाना अंडे खा सकते हैं, फिश खा सकते हैं, इससे आप बी ट्वेल्व की कमी को पूरा कर सकते हैं। और अगर आप वेजिटेरियन हैं तो आप दूध पीजिए, दूध और दूध से बनी चीज़ों को खाइए, हाँ पनीर खाइए, चीज़ खाइए, मक्खन खाइए, दही लीजिए। दूध या दूध से बनी किसी भी चीज़ को सेवन करने से बी ट्वेल्व की कमी आपके शरीर में नहीं होगी। अगर आप गाय का या फिर भैंस का दूध भी नहीं पीना चाहते हैं तो आप क्या कीजिए, आप सोया मिल्क पी सकते हैं, बादाम का दूध पी सकते हैं, है ना, या फिर आप सोया का टोफू आता है, आप इसका सेवन कर सकते हैं। इसमें भी बी ट्वेल्व काफ़ी मात्रा में होती है। इसके अलावा आप अंकुरित अनाज खा सकते हैं, स्प्राउट्स खा सकते हैं। आप मूंग दाल का स्प्राउट्स खाइए, चने का स्प्राउट्स खाइए, या फिर आप सीरियल्स भी खा सकते हैं, या फिर इसके अलावा मूसली या फिर ओट्स का सेवन कर सकते हैं। बाजार में आपको ब्रेकफास्ट के रूप में मूसली या फिर ओट्स मिल जाएगा, इसका सेवन सुबह नाश्ते में कीजिए। इसमें बी ट्वेल्व अलग से ऐड किया जाता है, तो इस तरह से इसका सेवन करने से भी बी ट्वेल्व की कमी पूरी हो जाती है। या फिर आप किसी डॉक्टर से बात करके बी ट्वेल्व का सप्लीमेंट भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह से आप हाथ पैरों में सुन्नपन, नसों में दर्द, सूजन, ब्लॉकेज से छुटकारा पा सकते हैं। आज इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो जानकारी अच्छी लगी होगी, फायदेमंद लगी होगी। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और जाते जाते जरूर इस वीडियो को लाइक करते जाइए। धन्यवाद।